परणाम चाची, खाना वना बना ली का? अरे हमको छोड़ो, तुम इतना जल्दी में का है हो, कहीं जाना है का? गर्मी का दिन है न, इसलिए सुबा नौ बजे जल्दी जल्दी खाना बना लिये हैं इस अब का बड़ बड़ा रही हो गर्मी का दिन है नौ बज़े तक खाना बना लिये हैं कौनू भूत उत चड़ गया का अरे भूत उत नहीं चाची कल बगल कटोला में आग लग गया था बरी मुश्किल से काबू पाया गया वही मुख्या जी बता रहे थे कि घर में आग लगी से बचने के लिए दिन का खाना सुबा नौ बज़े तक और रात का खाना शाम छे बज़े के बात बना लेना चाहिए क्योंकि पच्छुआ हवा के समय आग लगने की संभावना सबसे अधिक होती है भोजन बनाने के बाद चूले के आग को जल्दी से पूरी तरह बुझा देना चाहिए और दिया मुंबत्ती लाटेन को ऐसे जगह रखना चाहिए जहां गिरकर आग लगने की संभावना कम से कम हो अरे मुनिया इतना तुम कहां से जान गई? तुम बें गई थी का? नाना हमको तो आग से ब्राडर लगता है हम तो एक किताब में अगलगी के बचाओ के उपाई पर रहे हैं आग बुझाने के लिए मिट्टी और बालू को बोरे में भड़कर और दो तीन बाल्टी पानी घर में जरूर रखना चाहिए किचन में जाने पर अगर गैस की गंधा आ रही हो तो बिजली का स्विच आफ अन नहीं करना है या गैस लाइटर दिया सलाई नहीं जलाना चाहिए पहले सभी खिरकिया दर्वाजे खोल दे और रेगुलेटर का नॉप कसकर बंद कर ले जिससे गैस बहार निकल जाए और रिसाव बंद हो जाए गैस का रिसाव नहीं होने की दशा में ही किचन में कुछ करने पर सोचना चाहिए खाना बनाते समय हमेशा सूती का ही कप्रा पहनना है और यदि फिर भी आग लग जाए तो 101 नंबर पर फोल कर तुरंत 5 रिकट को बुला लेना चाहिए अरे चाची कहां चल दी चाय तो पीते जाएए चाय बाद में हमरे घर का बच्चा सब इतना शैतान है कि पूछो मत खेट से हराचना, छिम्मी, भुट्टा इस अब लेके आया है घरे में पका रहा होगा हम तो समझ गए अब उनलों को भी समझा देते हैं कि आग से खिलवाड नहीं पकाना है तो घर के बाहर हमरे सामने पकाओ हाँ, क्योंकि जो हरपल सतर्क रहेगा वही अगलगे की दिरखटना से बचेगा